तो काफ़ी टाइम हो गया gcam की बात करें, और ये gcam जो मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ ये gcam है gcam by B S G, और काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर डेवलपर, आपको उनके बारे में शायद पता भी होगा। काफ़ी सारे मॉड्स आपने ट्राई करे होंगे gcam के। इनके एक ही चीज़ मैं आपको बता दूँ, ये पहले पुराना वर्जन था इसका, gcam nine point one के ऊपर बेस्ड था। अभी ये gcam nine point two के ऊपर बेस्ड है, और जो फीचर्स आप gcam nine point two में एक्सपेक्ट कर रहे हैं, लाइक फोकस, जो मैनुअल फोकस है, वो फीचर मुझे काफ़ी पसंद है, जो कि बहुत अच्छी तरह से यहाँ पर काम करता है and it's working perfectly fine. लेकिन जो बाकी सभी चीज़ें वो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग आपको इसमें देखने को मिल जाएंगी, जो कि आप यहाँ पर अपने हिसाब से चेकआउट कर सकते हैं। आपके पास यहाँ पर शटर स्पीड के रिलेटेड कुछ ऑप्शंस अवेलेबल हैं, focus, white balance, exposure, almost everything जो आपको चाहिए वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। कस्टमाइजेशन में कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, क्योंकि कुछ और हमारे पास ऐसे कुछ जी कैम्स अवेलेबल है जिसमें बहुत सारी कस्टमाइजेशंस देखने को मिलेंगे, इसमें वो नहीं है। लेकिन वैसे नॉर्मली मैंने यहाँ पर वीडियो शूट करके ट्राई किया था around four K sixty F P S. मेरा डिवाइस सपोर्ट करता है four K sixty F P S, so मैंने इसको ट्राई किया and it was working fine. एक चीज़ जो मुझे इसमें थोड़ी सी वियर्ड लगी, जो अनफॉर्चुनेटली काम नहीं कर रही थी, वो थी वीडियो स्टेबलाइजेशन। अगर मैं आपको बता दूं, नॉर्मली अगर मैं यहाँ पर वीडियो शूट करूँगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर मुझे वीडियो स्टेबलाइजेशन वाला ऑप्शन ट्राई करना है तो that is not working. So maybe वो नेक्स्ट अपडेट में फिक्स हो जाएगा, लेकिन वो फीचर यहाँ पर अवेलेबल है अगर आप देखें, लेकिन वो काम नहीं कर रहा है। मतलब मैंने उसे ट्राई किया तो वो सिर्फ स्टैंडर्ड पे ही है, आप उसको चेंज नहीं कर सकते। लेकिन उसके अलावा बाकी सभी फीचर्स जब हम बात करते हैं तो जो जनरल सेटिंग्स में आपको देखने को मिलते हैं या फिर बाकी सभी features are kind of similar, तो उसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करेंगे, these are same here. वहीं अगर हम चलेंगे नीचे आपको कुछ ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, जैसे कि लाइब्रेरीज नेम से, जो कि बाय डिफ़ॉल्ट है गूगल की तरफ से, और ये पहले अवेलेबल नहीं था लेकिन अभी अवेलेबल है, तो उसको आप अपने हिसाब से यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं। नीचे आपको डेवलपर सेटिंग्स भी देखने को मिल जाएंगी, तो अगर आपको पता है कि आप अपने gcam में क्या कर रहे हैं, कौन से फीचर्स को आपको इनेबल करना है, कौन से फीचर्स नहीं ट्राई करने हैं, वो सब चीज़ें आपके पास यहाँ पर एज एन ऑप्शन अवेलेबल है, तो आप इन्हें भी ज़रूर चेकआउट कर सकते हैं। And it's not for everyone, अगर आपको इसके बारे में नहीं पता तो आप इसे ईजिली स्किप कर दीजिए because that is of no use. और लास्ट में रीसेट ऑल सेटिंग्स का जो फीचर है ये काफ़ी ज़्यादा बेटर है। अगर इन केस आपने कोई ऐसी सेटिंग को इनेबल कर दी है जो जिसकी वजह से आपके gcam में कुछ इश्यूज हो रहे हैं, तो it's completely okay. आप यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे और बेसिकली आपके ऐप का जो डेटा है वो ऑटोमेटिकली रीसेट हो जाएगा, which is a very very good thing. तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। वहीं अगर आप एडवांस सेटिंग्स में चलेंगे तो आपको यहाँ पर नीचे एक दो फीचर्स और देखने को मिलेंगे, जैसे कि अल्ट्रा एच डी आर और रिच कलर इन फोटोज़। मैं एक अपना एक डिवाइस यूज़ कर रहा हूँ जिसका नाम है पिक्सल सेवन ए, मुझे उसमें ये फीचर्स बाय डिफ़ॉल्ट देखने को मिलते हैं gcam nine point two में, और ये फीचर्स काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हैं। अगर आप नॉर्मली फ़ोटोज़ कैप्चर करते हैं तो आप वहाँ पर एक डिफरेंस ज़रूर नोटिस करेंगे, और वो सब चीज़ें यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेंगी, एच डी आर प्लस का कंट्रोल एंड बाकी सब चीज़ें। तो ये सब चीज़ें आपको इसमें देखने को मिलेंगी। इसका जो ए पी के फाइल का लिंक है वो आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके डाउनलोड कीजिए, इंस्टॉल कीजिए एंड यूज़ कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thanks for watching.